Hello friends, good morning, welcome back Jiya mini vlog channel. I hope आप सब ठीक होंगे। और ये सुबह सुबह ब्लॉग जो है मेरा स्टार्ट हुआ है क्योंकि मॉर्निंग का टाइम है और ये हमारा छः बज रहे होंगे तकरीबन। और हम जो है वो जा रहे थे आ, haryana, क्योंकि मैंने लास्ट ब्लॉग में आपको बताया था कि हम कहीं जा रहे हैं, तो हम जा रहे थे अभी haryana मेरी बहन के पास, और बच्चे अपनी मौसी के पास जा रहे थे। और ये बहुत ही एक्साइटेड थे क्योंकि हमें सुबह सुबह जो थे जल्दी उठ गए थे और बच्चों को भी उठाया था, और ये भी थोड़ा हो गए थे कि हाँ हमने जाना है, तो एक्साइटेड थे। ये मेरे भाई का बेटा है और ये अभी अभी थोड़ा सा उजाला भी शुरू हो गया था और ये सूरज भी निकल गया था। और हमारा सफ़र जो था वो चल पड़ा था क्योंकि हम जो है बहन के पास अभी शादी के बाद उसकी फ़र्स्ट टाइम जो है उसके ससुराल जा रहे थे और काफ़ी एक्साइटेड थे हम भी। और पंजाब में जैसे ही हम पहुँचे थे इतनी धुंध थी रास्ते में, कहीं कहीं तो बहुत ज़्यादा थी और कहीं कहीं थोड़ी ठीक ही थी, और बीच में धूप भी जो थी वो निकल गई थी, और कुछ जगह पे तो इतनी थी कि थोड़े से फासले पे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। और चलता जा रहा था हमारा सफ़र इस तरह से। बीच में बच्चों को थोड़ा सा बाथरूम वगैरह भी आ गया था, तो फिर हम थोड़ा रेस्ट के लिए रुक गए थे। ये गुरुद्वारा था तो यहाँ पे हमने थोड़ा रेस्ट किया। और यहाँ पे देखो गमले कितने प्यारे लग रहे हैं, ऐसे पेंट किए हुए हैं ना कलरफुल, तो बहुत प्यारा लग रहा है। इसके बाद हम फिर से गाड़ी में बैठ गए थे और जिया मेरी लैप में आ गई थी और इनकी तो मस्ती भी चल रही थी रास्ते में, इतना एक दूसरे को तंग कर रहे थे। फिर इनको भूख भी लग गई थी और फिर हम एक ढाबे पे रुके थे जहाँ पे बच्चों को और हमको भी भूख लग गई थी। काफ़ी टाइम जो था वो हो गया था क्योंकि सभी हम जो है वो चाय पीकर ही निकले थे। यहाँ पे बच्चों को पूछा तो बोलते कि आलू का परांठा खाना है, तो फिर इनके लिए हमने आलू का परांठा और चाय ऑर्डर कर दी थी। और ये सब बैठे हुए हैं, बीनू बैठा था, उसके मामू भी बैठे थे, और ये सारे जो मेरे भैया भाभी बैठे हुए हैं सभी जो हैं वो सारे लगे हुए हैं ब्रेकफास्ट करने के लिए। अच्छा था परांठा यहाँ पे खा पी के हम लोगों ने निकलने ही वाले थे कि बच्चों ने वहाँ पे देखा कि मम्मा यहाँ पे एक हेल्पिंग का लगा हुआ कि जो एनिमल्स होते हैं गाय, उनके लिए हेल्पिंग के लिए यहाँ पे बॉक्स लगाया हुआ है। तो फिर बच्चों को था कि हमें भी दे दो पैसे, हमने भी डाले, तो ये डाल के आ रहे थे बच्चे। और यहाँ पे थोड़ी देर हम थोड़ा सा रुके और उसके बाद फिर से हम गाड़ी में बैठ गए थे और आगे का सफ़र जो था वो जारी था हमारा। और हाविश को देखो हमने पीछे जो है वो सीट बना के दे दी थी, अच्छे से वो लेट कर जा रहा था। फिर जी और बीनू भी बोलते कि हमें भी पीछे लेटना है, हमें भी पीछे लेटना है। तो फिर इनका हमने क्या किया कि शिफ्ट लगा दिया था कि एक बच्चा जाएगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, इस तरह से हम लोगों ने इनका टाइम जो था पास करवा लिया था क्योंकि बच्चे थोड़ा इस तरह से खेल भी रहे थे और इन्जॉय भी कर रहे थे, ताकि सफ़र भी जो था हमारा कट जाए। तो हम लोगों ने इस तरह से इनका टाइम जो था पास करवाया। और रास्ते में इतने बड़े बड़े ट्रक जो गन्नों के भर भर के हमें मिले रास्ते में, बहुत ज़्यादा मिले। और उसके बाद हम उनके घर पहुंच गए थे, रेस्ट वगैरह किया। और फिर यहाँ पे एक शादी थी, वो भी हमें देखने का मौका जो था वो मिल गया था।
थोड़ी अलग जगह पे आकर तो डिफरेंट स्टेट्स में आके देखना बड़ा अच्छा लगता है कि इनके रिवाज किस तरह से हैं, तो बिल्कुल सेम ही था। और उसके बाद फिर हम लोगों ने चेंज वगैरह कर लिया था। और ये मेरी सिस्टर और उनकी छोटी ननंद है और ये मेरी भाभी हैं। हम सब ने रेस्ट वगैरह जो थी वो कर ली थी, चेंज भी कर लिया था। उसके बाद हम लोगों ने शाम को थोड़ा चक्कर लगाने के लिए निकल गए थे। तो बोलते कि चलो आपको एरिया दिखा के आते हैं हम। तो हमें अच्छा लगा, काफ़ी एरिया जो था अच्छा था और बच्चों ने भी काफ़ी enjoy किया क्योंकि नई जगह थी तो बच्चों को बच्चे भी जो थे वो काफ़ी एक्साइटेड थे देखने के लिए, काफ़ी अच्छा एरिया था। और फिर शाम को फिर से हम चक्कर लगाने बच्चों को लेकर गए थे खाने पिलाने के लिए। ये मेरी ननंद की सिस्टर जो पीछे खड़े थे, बहुत अच्छी हैं ये भी। और इसके बाद हम लोगों ने बच्चों को बर्गर खिलाए और बच्चों ने बर्गर खाने के बाद सभी ने लॉलीपॉप जो थे वो पकड़ लिए थे क्योंकि आ, मिर्ची लग रही थी इन लोगों को। तो फिर ये पानी, लॉलीपॉप ये सब इनका चल रहा था। और फिर इसके बाद हम लोगों ने भी थोड़ा बहुत गोलगप्पे जो थे वो खाए थे। ये लाइनें लगनी शुरू हो गई थी हमारी और ये सभी ने हमने गोलगप्पे जो थे खाए थे। फिर बच्चों को भी पूरा enjoy करवाया, हमने भी किया। और उसके बाद बच्चों को पार्क लेके आए, यहाँ पे बच्चों ने खूब खेला क्योंकि अभी इनके यहाँ पे नए दोस्त जो थे वो बन गए थे, तो अच्छा enjoy कर रहे थे एक दूसरे के साथ। I hope आप लोगों को आज का ब्लॉग अच्छा लगा होगा। प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलना। फिर मिलेंगे एक नई ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।